सो हेलो काई विलकम बैक के alguém करें बिलोग यह मेरा पहला व्लोग करें चैनल को सब्सक्राइब करें अस दे Іcamर अधर भीन नाली थी यह पूरी नालीσगोई थी यहां से वहां तक लेकिन गाईस अभी थोड़े टाइम पहले इसको पेक कर दिया गया है करोड बना दिया है अब यहां पर गंदगी कम होती है पहले बहुत कुछ वागेर आते थे गाईस लेकिन अब यहां ज्यादा कुछ वागेर नहीं आते हैं और यहां पर मैं बिना चप यहां पर कुछ बिस्तर पड़े हुआ हैं मैं इहां फृस्तर पड़े हुए है और यह अलमारी है और यह मेरा होम्टेटर इस लिए पहले बहुत बजाता था और यह कुछ मेरे शूस पढ़े हुए है अब आपको दिखा दे तो अपना चोक so guys this is my choke और यहाँ पर कपड़े दूलते हैं और यह हाथ में दोने की कोठी है फिलाल यहाँ बरतन दूल रहा है और यह भी एक तान है जिस पर useless सामन रखा हुआ होता है guys देख सकते हैं और यह उसका gate है और एक gate guys उसका उधर से भी है तो उधर से वापिस लेकर चलता हूँ एक gate इधर से भी है तो यहाँ से आजाता है guys हमारा kitchen so guys हमें आचुका हूँ kitchen में और फिलाल यहाँ पर आठा गुंदा हुआ पड़ा हुआ है देख सकते होग अब यहाँ पर रोटी बनने वाली है बहुत जल्दी और यह पड़ा हुआ है हमारा दूद यह gas है हमारा यहाँ रखते हैं नीचे cylinder और यहाँ पर हमारी टंगी वगेरा है यह पुरा kitchen सेट है पुरे यहाँ पर kitchen आपको देखने को मिल जाएगा so guys अब मैं आ चुका हूँ बातरूम की तरफ तो यह सोरी और इसके बातरूम इस तरफ है guys so अभी मैं इसको खोलूँगा नहीं और यहाँ पर परेंडा बना हुआ है और guys यहाँ पर एक दुकान है यहाँ पर कुछ ऐसे अलमारी वगेरा बनी हुई है यहाँ बरतन पड़ हुए है और यहाँ पानी की टंकी बनी हुए नीचे पानी की टंकी इसलिए बनी हुए guys ताकि यहाँ पर पानी आपन स्टोर कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ से उपर वाली टंकी में पानी चड़ा सकते हैं मेक यहां से पानी लेंके इस पाइप में अगर हम चड़ाते हैं तो सीधा ठीक पानी चले जाता है और यह जो गेट गाइज भी भार का रास्ता है यहां से इसको भार यहां से भार जा सकते हैं अब चलते हैं उपर गाइस परड़ा फट से चाहिए विलोग जादा लंबा नहीं हो और यह मेरा आगे वाला गम रहे गाईस यहां देख सकते हो आप यह आगे ठेली दो लागे देता है हाँ एक मिल लागे बोलता हूं तो गाईस में फिलाल टेरिस पर आज चुका हूं और आप देख सकते हो एक दम कालकती धूप है यहां पर और यहां पर हमारी है जाली जो चोप में आपको नीचे से दिखा रहा था गाईस यह उपर से दिखता है हाँ से और यही जाली है इसमें से जाला भी आता है हवा भी याती है और यह हमारा कुलर है गाईस यहा फिलाल अभी टूट चुका है तो इसको नहीं चला सकते और यह हमारी सीडिया है उपर चड़ने की और यहाँ पर मेरे बच्पन की साइकल पड़ी हुए गाइस देख सकते हो बच्पन की साइकल है और कुछ कशरा पड़ा हुआ है और यहाँ पर कबड़ सूख रहे हैं हमारे ठीके गाइस अब चलते हैं आगे तो गाइस टेरिस कापी बड़ी हुए और यहाँ से मैं आपको अपनी गली भी दिखा देता हूँ तो यह हमारी गली है गाइस देख सकते हो आप हमारी गली है और यह हमारी डिश की सत्री है तो गाइस आपने देख लिए मेरे पूरी टेरिस और यह टेरिस के ओपर एक जूला पड़ा हुआ है तो यह जूला है गाईस यह बच्चों का जूला है बहुत यूनिक बना हुआ है तो आई होब आपके व्लोग परसल आया होगा बसल आया तो लाइक करें चेनल को सब्सक्राइब करें यह मेरा फस्ट व्लोग के ज़्यादा सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए गुड़ वाइए हैं अ